नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel GK help with JRB पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे एकीकरण से संबंधित कुछ इम्पोर्टेंट फैक्ट के बारे में। आपको मालूम है दोस्तों, एकीकरण से संबंधित दो वीडियो पहले भी अपलोड किए जा चुके हैं, जिसमें 50 इम्पोर्टेंट क्वेश्चनों को डिस्कस किया था। अगर आपने वो वाले वीडियो नहीं देखे हैं तो आप YouTube channel GK help with JRB को ज़रूर विजिट करें। तो लास्ट में वे वीडियो अपलोड किए गए थे। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे कि एकीकरण के समय विभिन्न रियासतों के शासक कौन थे और रियासतों पर किस वंश ने राज किया और उस रियासत का संस्थापक कौन था। दोस्तों, राजस्थान में चाहे कोई भी एग्जाम हो, यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है। तो एकीकरण से कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट है वो रह गए थे, इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो वीडियो स्टार्ट करें इससे पहले आपसे निवेदन रहेगा कि YouTube channel GK help with JRB को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करें और पास में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर दे ताकि टाइम टू टाइम आपको वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। साथ ही दोस्तों, वीडियो को ध्यान से देखिएगा। वीडियो के लास्ट में आपसे एक क्वेश्चन पूछा जाएगा जिसका जवाब भी आपको वीडियो के कमेंट बॉक्स में देना होगा। तो स्टार्ट करते हैं दोस्तों। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं कि एकीकरण के समय विभिन्न रियासतों के शासक और उस पर किस वंश ने राज किया और उसका संस्थापक कौन था। यहाँ से bstc exam में भी क्वेश्चन पूछे गए। उदाहरण के तौर पर राजपूतों के किस वंश ने जयपुर रियासत पर शासन किया, यह क्वेश्चन दोस्तों 2016 के एग्जाम में पूछा गया था। जो बीएसटीसी प्री एग्जाम 2016 का हुआ था उसमें यह क्वेश्चन पूछा गया था और उसका उत्तर था कछवाहा वंश ने। एक क्वेश्चन पूछा गया था कि एकीकरण के समय बीकानेर रियासत का शासक था। तो इस वीडियो में ये क्वेश्चन देखेंगे। तो स्टार्ट करते हैं ये वीडियो। स्टार्ट करने से पहले आपसे निवेदन रहेगा कि अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक जरूर कीजिएगा। तो देखते हैं, सबसे पहले जो रियासत है अलवर। अलवर रियासत पर जिस वंश ने राज किया उसका नाम था कछवाहा वंश। याद रखना दोस्तों, अलवर रियासत कछवाहा वंश। और अलवर रियासत के संस्थापक थे प्रताप सिंह। यह क्वेश्चन पूछा गया है दोस्तों, अलवर रियासत के संस्थापक कौन थे? प्रताप सिंह। और एकीकरण के समय अलवर रियासत के शासक थे महाराजा तेज सिंह। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, सभी के सभी जो इंपॉर्टेंट रियासतें हैं वहां से क्वेश्चन पूछे गए, क्योंकि एकीकरण से संबंधित लगभग क्वेश्चन हमने डिस्कस कर लिए थे, लेकिन ये वाले क्वेश्चन डिस्कस नहीं किए थे जो इस वीडियो में डिस्कस कर लेंगे।
और इसके बाद देखते हैं भरतपुर रियासत। आपको मालूम है दोस्तों भरतपुर में किस वंश ने राज किया था? बहुत बार ये क्वेश्चन रिपीट होता है। तो जाट वंश ने राज किया था। और यहाँ का जो संस्थापक था वो था चूड़ामन जाट, चूड़ामन जाट। और एकीकरण के समय यहाँ का शासक था महाराजा बृजेंद्र सिंह। महाराजा बृजेंद्र सिंह एकीकरण के समय भरतपुर के शासक थे। तो नेक्स्ट देखते हैं धौलपुर रियासत। धौलपुर रियासत पर भी जाट वंश ने रा, राज किया था और इसका संस्थापक था धमलदेव। धमलदेव अभी तक पूछा नहीं गया पर आपको ध्यान रखना है कि धौलपुर रियासत का जो संस्थापक था वो था धमलदेव। और एकीकरण के समय यहाँ का शासक था राणा उदयभान सिंह। राणा उदयभान सिंह। दोस्तों एकीकरण का जो प्रथम चरण है कौन सा? मत्स्य संघ। मत्स्य संघ का उद्घाटन होता है 18 मार्च 1948 को, हमने पीछे के वीडियो में डिस्कस किया था। और इसका जो राज प्रमुख बनाया गया था दोस्तों मत्स्य संघ का, वो राणा उदयभान सिंह था। तो वहां पर डिस्कस किया था, लेकिन आपको ध्यान रखना है ये एकीकरण के समय यहाँ के शासक भी थे। नेक्स्ट देखते हैं करौली। करौली रियासत, यहाँ पर यदुवंशी ने वंश है उन्होंने राज्य किया था, यदुवंशी। और करौली रियासत के संस्थापक थे विजयपाल यादव। यह भी क्वेश्चन पूछा गया है, विजयपाल यादव किस रियासत के संस्थापक थे? तो आपको याद रखना है करौली रियासत के। और एकीकरण के समय यहाँ के जो शासक थे वो थे गणेशपाल देव। गणेशपाल देव करौली रियासत के एकीकरण के समय शासक थे। नेक्स्ट रियासत है वो है डूंगरपुर। और डूंगरपुर रियासत पर जिस वंश ने राज किया उसका नाम था सिसोदिया। सिसोदिया वंश, जिसका संस्थापक था हमीर। 1326 ईस्वी में इसकी संस्थापना हुई थी। ये भी पीछे के वीडियो में अपन डिस्कस कर चुके हैं। और डूंगरपुर रियासत का जो संस्थापक था वो था पृथ्वीराज। और एकीकरण के समय यहाँ का जो शासक था वो था महारावल लक्ष्मण सिंह। कौन था? महारावल लक्ष्मण सिंह डूंगरपुर रियासत का एकीकरण के समय शासक था। फिर जो रियासत है वो है बांसवाड़ा। ध्यान से देखना, यहाँ से एक इंपॉर्टेंट फैक्ट पूछा जाता है, वो मैं आपको बताऊंगा। इस पर जिस वंश ने राज किया वो था सिसोदिया। और इस रियासत का संस्थापक था जगमाल। कौन था? जगमाल। और एकीकरण के समय यहाँ का शासक था दोस्तों महारावल चंद्रवीर सिंह। महारावल चंद्रवीर सिंह बांसवाड़ा रियासत के एकीकरण के समय शासक थे। दोस्तों, मैं अपने डेथ वारंट पर हस्ताक्षर कर रहा हूँ। एकीकरण विलय पत्र पर हस्ताक्षर करते समय यह कथन महारावल चंद्र वीर सिंह ने ही कहा था और यह सेकंड ग्रेड एग्जाम में भी क्वेश्चन पूछा गया है, तो आपको ध्यान रखना है। महारावल चंद्रवीर सिंह ने ही उक्त कथन कहा था कि मैं अपने डेथ वारंट पर हस्ताक्षर कर रहा हूँ। एकीकरण विलय पत्र पर हस्ताक्षर करते समय यह कथन कहा था। नेक्स्ट है रियासत प्रतापगढ़। प्रतापगढ़ पर सिसोदिया वंश ने राज किया और यहाँ का जो संस्थापक था वो था प्रताप सिंह। तो प्रतापगढ़ से आप याद रख सकते हैं प्रताप सिंह यहाँ का संस्थापक था। और एकीकरण के समय भी अंबिका प्रताप सिंह, बेस प्रताप सिंह नाम दोनों में आता है, आपको ध्यान रखना है कि प्रतापगढ़ प्रताप सिंह और अंबिका प्रताप सिंह एकीकरण के समय शासक था। इसके बाद है शाहपुरा। शाहपुरा में सिसोदिया ने राज किया और यहाँ का जो संस्थापक था वो था सुजान सिंह। शाहपुरा रियासत का संस्थापक कौन था? सुजान सिंह। दोस्तों शाहपुरा रियासत है, ये क्षेत्रफल की दृष्टि से भी सबसे छोटी रियासत थी और जनसंख्या भी यहाँ पर सबसे कम थी। तो आपको ध्यान रखना है, मैंने पहले भी आपको बताया था कि क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ी रियासत जोधपुर थी और छोटी रियासत शाहपुरा थी, और जनसंख्या की दृष्टि से सबसे बड़ी रियासत जयपुर थी और छोटी शाहपुरा थी। और यहाँ का एकीकरण के समय जो शासक था वो था सुदर्शन देव। शाहपुरा रियासत का एकीकरण के समय कौन शासक था? सुदर्शन देव। इसके बाद देखते हैं टोंक, बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों, यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है। सॉरी दोस्तों, किशनगढ़ रियासत रह गई है। किशनगढ़ रियासत, किशनगढ़ रियासत पर जिस वंश ने राज किया उसका नाम था राठौड़ और इसके संस्थापक थे किशन सिंह। कौन थे संस्थापक? किशन सिंह। यह भी क्वेश्चन पूछा गया है कि किशनगढ़ रियासत के संस्थापक कौन थे, तो आपको ध्यान रखना है किशन सिंह। और एकीकरण के समय यहाँ का शासक था महाराजा सुमेर सिंह। महाराजा सुमेर सिंह किशनगढ़ रियासत के एकीकरण के समय शासक थे। इसके बाद जो रियासत है वो है टोंक। ये बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। टोंक पर जिस वंश ने राज किया वो था पिंडारी। और सबसे इंपॉर्टेंट इस रियासत से एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि एकमात्र मुस्लिम रियासत, आपको मालूम है 19 रियासतें थी, उनमें से एकमात्र मुस्लिम रियासत कौन सी थी? तो आपको बता देना है, क्वेश्चन है, इसका उत्तर है टोंक। एकमात्र मुस्लिम रियासत है टोंक थी। और दोस्तों इस टोंक मुस्लिम रियासत का संस्थापक कौन था? अमीर खां पिंडारी। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, अमीर खां पिंडारी एकमात्र मुस्लिम रियासत टोंक का संस्थापक था। और एकीकरण के समय यहाँ का शासक था अजीज उद्दौला। अजीज उद्दौला टोंक रियासत के एकीकरण के समय शासक थे।
नेक्स्ट है बूंदी, और बूंदी पर राज किया था जिस वंश ने? हाड़ा चौहानों ने। और इस बूंदी रियासत का संस्थापक था राव देवा। ध्यान रखना है दोस्तों, यह भी क्वेश्चन पूछा गया है कि बूंदी रियासत का संस्थापक कौन था? राव देवा। और एकीकरण के समय यहाँ का शासक था महाराव बहादुर सिंह। महाराव बहादुर सिंह एकीकरण के समय बूंदी रियासत के शासक थे। इसके बाद है कोटा। कोटा पर भी हाड़ा चौहानों ने ही राज किया था। किस वंश ने राज किया? हाड़ा चौहान। और यहाँ के जो संस्थापक थे वो माधो सिंह थे। ये क्वेश्चन भी पूछा गया, तो आपको ध्यान रखना है कि कोटा रियासत के संस्थापक कौन थे? माधो सिंह। और एकीकरण के समय यहाँ के शासक थे महाराव भीम सिंह। कौन थे? महाराव भीम सिंह। जो दोस्तों एकीकरण का दूसरा चरण जिसका नाम था पूर्व राजस्थान संघ, और उसके राज प्रमुख कौन बने थे? महाराव कोटा। मैंने आपको बताया था ना दोस्तों, महाराव कोटा। महाराव कोटा यानी कि महाराव भीम सिंह एकीकरण के दूसरे चरण में पूर्व राजस्थान संघ के राज प्रमुख बने थे। इसके बाद है झालावाड़। झालावाड़ रियासत से रिलेटिव मैं इंपॉर्टेंट फैक्ट बताता हूं दोस्तों। ये नवीन रियासत थी, अंग्रेजों द्वारा स्थापित रियासत थी, नवीन रियासत थी। ये क्वेश्चन पूछा जाता है। और प्राचीन रियासत कौन सी थी? मेवाड़। ये भी ध्यान रखना है। तो झालावाड़ पर चौहान वंश ने राज किया और इसका संस्थापक था झाला मदन सिंह। कौन संस्थापक था? झाला मदन सिंह। और एकीकरण के समय झाला हरिश्चंद्र इस रियासत पर राज या शासक था। नेक्स्ट है उदयपुर। बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना दोस्तों। उदयपुर, इस पर भी सिसोदिया वंश ने राज किया। और एक जो इस रियासत का संस्थापक था वो था उदय सिंह। कौन था? उदयपुर का संस्थापक कौन था? उदय सिंह। और एकीकरण के समय महाराणा भूपाल सिंह इस रियासत के शासक थे। एकीकरण के समय उदयपुर रियासत के जो शासक थे वो थे महाराणा भूपाल सिंह। और एकीकरण का जो तीसरा चरण है जिसका नाम है संयुक्त राजस्थान, संयुक्त राजस्थान, उसके राज प्रमुख कौन होते हैं? महाराणा भूपाल सिंह ही राज प्रमुख होते हैं। और नेक्स्ट है जयपुर। बहुत ही इंपॉर्टेंट, यहाँ से क्वेश्चन bstc exam में पहले भी पूछा जा चुका है। 2016 का जो प्री बीएसटीसी का एग्जाम हुआ था उसमें क्वेश्चन पूछा गया था कि राजपूतों के किस वंश ने जयपुर रियासत पर शासन किया। तो दोस्तों राजपूतों के कछवाहा वंश ने जयपुर रियासत पर शासक शासन किया था। और इसका संस्थापक था सवाई जयसिंह द्वितीय। जयपुर रियासत का संस्थापक कौन था? सवाई जयसिंह द्वितीय। और एकीकरण के समय यहाँ का शासक था सवाई मान सिंह द्वितीय। सवाई मान सिंह द्वितीय। एकीकरण का चौथा चरण वृहद राजस्थान के राज प्रमुख थे। वृहद राजस्थान के राज प्रमुख कौन थे? सवाई मानसिंह द्वितीय थे। तो आपको ये ध्यान रखना है, ये चारों फैक्ट है, बहुत बार एग्जाम में रिपीट हुए हैं। इसके बाद है जोधपुर। जोधपुर राठौड़ वंश ने राज किया और जोधपुर रियासत का संस्थापक था राव जोधा। और एकीकरण के समय यहाँ पर जो शासक था वो था महाराजा हनुवंत सिंह। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, मैंने आपको पहले भी बता दिए। जोधपुर रियासत पर एकीकरण के समय जो राज किया था, शासक थे वो थे महाराजा हनुमंत सिंह। और यहाँ पर राठौड़ वंश का राज था और जोधपुर रियासत का संस्थापक था राव जोधा। दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर करें और अपने मित्रों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि उन्हें भी बेनिफिट मिल सके। इसके बाद है जैसलमेर। जैसलमेर पर किस वंश ने राज किया? तो आपको याद रखना भाटी वंश ने जैसलमेर रियासत पर राज किया था और इस रियासत का संस्थापक था जैसल भाटी। जैसल भाटी जैसलमेर रियासत का संस्थापक था। और एकीकरण के समय यहाँ का जो शासक था वो था रघुनाथ सिंह। ये इंपॉर्टेंट है दोस्तों, आपको ध्यान रखना है। क्वेश्चन कैसे पूछा जाएगा कि जैसलमेर रियासत का एकीकरण के समय शासक कौन था? तो आपको याद रखना है रघुनाथ सिंह। कौन था? रघुनाथ सिंह। इसके बाद है बीकानेर। यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा गया था। तो बीकानेर रियासत पर किस वंश ने राज किया? राठौड़ वंश ने। और बीकानेर रियासत का संस्थापक कौन था? राव बीका। राव बीका बीकानेर रियासत का संस्थापक था। और एकीकरण के समय यहाँ का जो शासक था वो था शार्दुल सिंह। यह क्वेश्चन पूछा गया कि एकीकरण के समय बीकानेर रियासत का शासक कौन था? तो आपको याद रखना है शार्दुल सिंह। और लास्ट जो रियासत है उन्नीसवीं सिरोही। सिरोही पर किस वंश ने राज किया? चौहान वंश ने। किस वंश ने राज किया? चौहान वंश ने। और सिरोही रियासत का संस्थापक कौन था? लुम्बा। लुम्बा, ये क्वेश्चन भी पूछा गया है। सिरोही रियासत का संस्थापक था लुम्बा। और एकीकरण के समय यहाँ का शासक था अभय सिंह।
अभय सिंह। तो दोस्तों इस वीडियो में हमने बात की 19 रियासतों के शासकों के बारे में कि एकीकरण के समय कौन शासक था और संस्थापक कौन था उस रियासत का और उस रियासत पर किस वंश ने राज किया। तो अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करें। और अब मैं दोस्तों इसी वीडियो से एक क्वेश्चन पूछता हूं कि अगर आपने यह वीडियो अच्छी तरह देखा है तो इस क्वेश्चन को आप आसानी से कर सकते हैं। तो क्वेश्चन का जवाब जरूर दे दोस्तों। क्वेश्चन है, टोंक रियासत का संस्थापक था। ऑप्शन है आमिर खान पिंडारी, अजीज उद्दौला, उदय सिंह, राव जोधा। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का जवाब आपको देना है इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में। उम्मीद करते हैं आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए और अपने मित्रों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।